नमस्कार, मूव मीडिया देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अभिजीत। बिहार में ओमिक्रोन के खतरे को देखते हुए नीतीश सरकार काफी सतर्क हो गई है। इसको लेकर नई गाइडलाइन भी जारी की गई है। नीतीश सरकार ने अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए हैं। ओमिक्रोन को लेकर राज्य सरकार ने सभी जिलों के डीएम, एसपी और सिविल सर्जन को अलर्ट रहने का निर्देश दिया है। साथ ही साथ नए वेरिएंट से लोगों को बचाया जाए, इसके लिए माइकिंग और जागरूकता अभियान चलाने का भी निर्देश दे दिया गया है। सरकार ने बैकअप प्लान तैयार करते हुए स्वास्थ्य सुविधाओं के लिहाज से तैयारी शुरू कर दी है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद सरकार की तरफ से ओमिक्रोन को लेकर नई गाइडलाइन जारी की गई है। सरकार की यह नई गाइडलाइन 5 जनवरी 2022 तक लागू रहेगी। इस गाइडलाइन में पुरानी गाइडलाइन के अंदर थोड़े बहुत बदलाव के साथ उसे अगले महीने तक विस्तार दिया गया है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में इस बात को लेकर चर्चा की गई कि नए वेरिएंट से मुकाबले के लिए अभी सतर्कता बरती जाए, सामाजिक दूरी के नियम का पालन किया जाए, लोगों को मास्क पहनने के लिए फिर से जागरूक करने की जरूरत भी है। इतना ही नहीं, भीड़-भाड़ वाले इलाके में प्रशासन थोड़ी सख्ती से कार्रवाई करे। कोरोना के बदले हुए ट्रेंड को देखते हुए अब स्वास्थ्य विभाग बैकअप प्लान के साथ एक्टिवेट मोड में आ चुका है। कोरोना मरीजों के इलाज के लिए पटना के पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में एक बार फिर से आइसोलेशन सेंटर शुरू कर दिया गया है। 110 बेड के आइसोलेशन सेंटर की व्यवस्था की गई है। यहां हर विपरीत परिस्थिति से निपटने के लिए सरकार ने पूरी तैयारी कर रखी है। आइसोलेशन सेंटर के हर बेड पर 280 लीटर प्रति मिनट ऑक्सीजन की सप्लाई का इंतजाम किया गया है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद जो नई गाइडलाइन 5 जनवरी 2022 तक के लिए लागू की गई है, उसके मुताबिक बाजार पर फिलहाल कोई बंदिश नहीं लगाई गई है। दुकानें और व्यावसायिक प्रतिष्ठान के साथ साथ प्री स्कूल से हायर एजुकेशन तक के संस्थानों का संचालन पूरी क्षमता के साथ होगा। इसके अलावे धार्मिक स्थल और शॉपिंग मॉल और परिवहन पर कोई बंदिश नहीं लगाई गई है। हालांकि शादी समारोह में डीजे और बारात के साथ जुलूस पर मनाही लागू रहेगी। सिनेमा हॉल, क्लब, जिम और स्विमिंग पूल के साथ साथ रेस्टोरेंट 50% क्षमता के साथ काम करेंगे। सरकार ने मास्क नहीं पहनने वालों पर सख्ती से एक्शन लेने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि राजधानी पटना में मास्क चेकिंग अभियान के दौरान प्रशासन ने कुल 24,000 से ज्यादा का जुर्माना वसूला है। बुधवार को पटना एम्स में कोरोना संक्रमित एक बुजुर्ग की मौत हो गई, जबकि राजधानी में 3 नए मरीजों की पहचान हुई है।
तो कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन को लेकर नीतीश सरकार बेहद सतर्क है और सभी जिले के डीएम, एसपी और सिविल सर्जन को कई गाइडलाइंस दिए गए हैं। साथ ही नई गाइडलाइंस को सख्ती से पालन करवाने के लिए भी उन्होंने आदेश दिया है। बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप बने रहिए बूम मीडिया के साथ। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.